नमस्कार जै जोहार मैं हुमेज जैसवाल और आप देख रहे हैं दिलाल्टिन.com आज हमारे खास कारिक्रम हमर पहुना में हमारे साथ मौजूद हैं 36 गड़ के लोग कलाकार जो किसी परिचे के महताज नहीं है हमारे साथ मौजूद हैं नितिन दुबे दुबे जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है दिलाल्टिन.com धन्यवाद और सभी देखने वाले दर्शकों को संगीत प्रेमियों को और मेरे चाहने वालों को मैं साधर अभिनंदन करता हूँ और वैसे आपको मैं नितिन दुबे जी नहीं बोलूँगा न सर नहीं बोलूँगा क्योंकि मैं आपको बचपन से भईया बोलते हैं हूँ तो मेरा एक आदत हो गया तो ये पूरे इंटर्वियों में आपको भईया ही बोलूँगा और एक चीज है है सबसे बढ़ा चीज है कि котором पाता बुद के अपने शाहने वा लोग बताएंगे कि अबहुत सरी सवाले रहेंगी सवाल मुसार होंगी लेकिन सब से पहले इस नितिन दुब्पे जो बचपना तो यह है जी नितिन दूबे का बच्पन होता है वैसा इता हैज दे तो खाला शरारती था मैं ज्यादा था कि तोड़ा था ज्यादा शरारती से और लेकिन म्यूजिक था है मैं बच्पन से ही और मेरी शरारते बहुत ही बड़ा शरारत मुझे याद आता है कि हम एक बार अपने गाउं गए थे तो वहां पर चलता है खेतों में तो वहां पर हम नहाने चले गए तो अभी मेरे जो चोटे भाई साहब है स्रीवजरंग दूबे जो अभी एशडीम है तो वहां पर हम सभी नहाने गये तो मैं नहां के किनारे बैड़ गया और जैसी मेरे भाई लोग ट्यूब में नहाते थे और नहां के जैसी बाहर निकलते थे उनको फिर बार-बार जाना पड़ता था नहाने कि और ऐसा मैंने बच्पने बच्पने? कजुड़े दर बच्पने में, घुब कुटाइ होई में? तो सब सरार्तें फिर धिरे-धिरे कम होती चले कि समझदारी आ गए और आज बड़ा प्रेम हम भाईयों में और और क्या को बस ऐसा ही दुबे जी यह है नितिन दुबे जो सिंगर है यह सिंगर जो बनने से पहले बच्पन में कुछ और जो खयाल था मतलब सिंगर ना बने को तो हिट हो गए तो ऐसा रहता है लेकिन उससे पहले सिंगर बनने से पहले नितिन दुबे बनना क्या चाह रहे है जी बहुत ही अच्छा सवाल आपने पूछ लिया एकसर कोई पूछता नहीं है जी अगर मैं सिंगर नहीं बनता तो डेफिनेटली डॉक्टर बनता और मैंन मैंने प्रॉपर इसका मैंने कोचिंग भी किया था PMT की त्यारी के लिए मैं भिलाई में भी था दो वर्ष और वहां मैंने PMT के परिछा देने के लिए मैंने कोचिंग भी लिया और कुछ परसेंटेस से मैं चुक गया लेकिन बाद में मेरा म्यूजिक में इतना ध्यान था कि मैं फिर music की तरफ मूड़ता चला गई जाने कैसे music की तरफ मेरा जुकाव होता चला गया और मैंने फिर music की तरफ रोग कर लिया मना हो कि doctor ना बनके music की doctor बन गए मतलब जी एक प्रकार से देखें तो बड़ा अगर मेरे संगीत के माध्यम से लोगों को थोड़ी राहत पोस्टियों सुकुन मिलता हो तो यह प्रकार से मैं भी आप कह सकते हैं कि संगीत का डॉक्टर बनने क्या कोशिश कर रहा हूं संगीत के डॉक्टर हमारे साथ हैं तो सबसे अब आपके स्कूल के बाद स्कूल लाइफ उसके बाद कॉलेज में यह कुछ नितिन दुबे सालिबरेटी हैं बहुत सारे लोग मिलते हैं तो कॉलेज लाइफ में कोई एकाद मतलब अभी तो भावी जी है ना भावी जी से पहल जी सच बोलूँ बिलकुल मैं बोलूँगा लोग मानेंगे ने लेकिन सच यह है कि मेरी गल्फरेंड तो कोई नहीं है मेरे दोस्त बहुत सारे थे और अच्छे दोस्त थे और बहुत मेरा हासला बढ़ाते थे बहुत सारे दोस्त थे मेरे और फिमेल दोस्त लड़कियां ब मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं और सभी से बड़ा अच्छा रिष्टा है तो जब आप म्यूजिक इंडिस्ट्री में तो सब से पहला आपका कौन सा गाना था जो मतलब सबसे पहला जो गाना आप इस्टूडियो में जो गाया थे वह कौन सा इंडियो मुझने में पिदे मुझे कमेस चाला गया। में और को परफॉर्म करने क्यों सबी उपने पढ़ी श्रक तुय सुने जब उतेजिक करें विला। उन्हों ने आवास तुने किसी माधियम सेुन्होंने क्यों सब्हस्चतू कांओ की और हमानिंद की मान्मौनी मन्मौोहिं गांगं की गोड़ी तो यह तो खीज़ले अधि miles मन मोहिनी मोही डारे वो मन मोहिनी है गाओं के गोरिया हम पढ़े बर जावते सहरिया मन मोहिनी है गाउं के गोरिया हाई पढ़े बर जावते सहरिया हाई मारे ये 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 हाई मारे हाई मारे तिरची नजरिया मन मोहिनी मोहिडारे वो मन मोहिनी है गाउं के गोरिया हाई पढ़े बर जावते सहरिया यह गाना तो अगर कहा जाए तो यह अभी हम ऐसे सुन रहे हैं यह जंगल है ऐसे जगह में सुन रहे हैं तो studio की आवाज आ रही हैं तो studio में तो फिर सुछान आलला उसका तो कह नहीं सकते हैं कि जब के साथ मुस्य के साथ मैंने अगाना वी बहुत है और मुझे भी पढ़ा प्रह बहुत बहुत ज्यादा पसं Campbell यह और जब रिलीज हुआ तो फिर लोगों में क्या प्रतिक्रिया हुई फिर लोगों के पास जब गए तो कैसा रहा हैं यह को यह जब रिलिजवः तो ये बड़ा बनाए एक अलग एल्बम था त्यां दिवानी मैं दियो और इसमें मेरे चार गाने थे जावन दे जावन दे मुला एक मौडरन मरदन था और उड़ जारे मैना था मुला जहां मारे मेरे दोस्त ने गाया था और एक गाना था मनमुहनी गाउंगोरिया तो मनमुहनी गाउं गुरिया जो गीत है वो बहुत समय तक लोगों को ये लगता रहा कि ये गाना विनोद राठोर जी ने गाया है। तो वो मुझे बोले कि हम बहुत समय गई समझते थे कि ये विनोद राठोर जी ने गाया है। एक जो ही तुझे हो गया लेकिन जैसे कि ये आपके फिर गाने लगाता है राना चलो हुआ फिर एक जो घाना रहा है सबसे बढ़ा हिट हुआ है माचंद्रहास ने विल्टे कि कहते हैं कि एक चीज सुनने भी मिलता है लोगों पहलते हैं कि नितिन दुबे को माचंद्रासनिक आसिरवाद है तो वो कौन सा गाना था हमारी गाड़ी चल पड़ी एल्बम बड़ा हीट वा सारे शादियों में सब जगव वो एल्बम बज़ रहा था तो उसके बाद फिर हायतुर बिंदिया टैमुर प्रेंदिवन लगातार पडोसीन टूरी बहुत सारे नंबर आये मेरे फिर मेरे मन में एक टीस थी कि मैं भजन क्यों नहीं का रहा हूं और फिर वो भजन गाने के लिए बहुत से लोग कहते थे नितिन यापके आवाद आज लोग बोलते हैं कि नितिन याप बहुत अच्छे लगते हैं आपके कई लोग भजन समराट कह देते हैं जो मैं अपने आपको उसका बिल नहीं समझता लेकिन आपको जानके हसी आएगी के शुरुवात में लोग मुजिक कमपनी वाले ये समझते थे कि नितीन जी आपके वास तो रोमेंटिक है आप में भजन अच्छा ने लगेगा तो लेकिन फिर मेरे मन में यही बात मुझे चैलेंज दे दिया कि मैं तो भजन गा के रहूँगा और मेंने गाया और माँ चंदरहसनी के लिए पूरा मेरा इक्षा था कि मां परी कहानी को पहली बार एक ऐसा फोक हमने उठाया उस गीत के बार में आपको कुछ लाइन बता दू महीं डिटेल में बता सकता हू न तो वो उस गित का ऐसा है कि वो उस वक्त तक मा की जो कहानी हुआ करती थी वो एक ही धुन में चलती थी एक मुखड़ा एक अंत्रा लगातार चलता था पहली बार मैंने उसमें संगीत में कुछ बदलाओ किया हर अंत्रे में गाने का धुन बदल जाता है दूसरा अंत्रा लेकिन हरा सफलता में सफलता चुपवी होती है तो फिर हमने डिसाइड कि हम इसे खुद रिलीच करेंगे और इस अल्बम को हमने रिलीच किया और यह नंबर ऐसा चला ऐसा चला कि आज जो भी चंदरहासनी मंदरी जाता है वो जाके देख सकता है आज भी वहां पे मेरा ग जो चंदर्पूर गया हो और उसने मेरा इए भजन न सुनाओं वो भजन का थोड़ा सा मुखड़ा है थोड़ा सा कि माचंदर चैने के गावत हावां मेहा नारियोओ हां घेकरदुबारी नरनारिय। देओं ताजब मोटे के मा था की माचंदर सेंवे गावथावाँ मेह गा था की माचंदर सेंवे तो यह माचंदर हासनी का तो ये भजन बहुत हीट हुआ था। मैने बच्पन में था तो इस गाने को बहुत सुना भी हूं। और मैं भी अपनी एक बात है हम लोग जब गया थे फैमिली के साथ चंदरपूर तो यह गाना चल रहा था और इसमें यह जो था आप सायद उसमें आप भी एक्ट की है और चलते चलते सीधी में जा रहे थे चुन में इस चीज को देखा था मुझे भी बहुत अच्छा लगा कई हजारों मतलब स्टेज प्रोग्राम कर ली होंगे तो जो स्टेज प्रोग्राम था फूह फिर ऑफ़र कैसे आना चालूब आपको जी इस टेज प्रोग्राम जो मुझे आफ़र आना चालूब हुआ वह ऐसे चालूब हुए कि मैंने एक बहुत सारे 36 गड़ी अल्बम मे मुझे बाबा साही पुरे हिंदूस्तान ही ने विष्ट में प्रसिद्ध है तो मुझे बाहर से भी ओफर चालू हुआ और 36 गड़ी गीतों के वज़े से मुझे कुछ जजगीत के प्रोगाम चुंकि मैं चंदरास की में गाना गाया था तो मुझे ओफर 36 गड़ से आने लग किया और फिर साही भजन में तो मैं पूरी हिंदूस्तान में लगए 7-8 राजियों में अपने प्रोगान दिये इसमें साही भजन में एक जो हिट हुआ था गाना साही का सजदा क्यूंकि मैं सुना हो तो मुझे वह गाना याद है तो मैं चाहूँगा कि दर्शकों के लिए उस गाने को उससे पहले वह गाना कहां से रिलीस किये कैसा हुआ और यह गाना मतब लिक्स कौन लिखे फिर यह प्लान कैसे आया साही भजन में आने का क्योंकि आप पहले 36 गड़ी यह जो गाना गायर रहे थे रोमेंटिक था फिर उसके बाद जस्गीत गाना चालो कि माता जिनात महराज का मैं शूरू से भागता था बहुत बड़ा भागता था दो हजार नौ में मेरे भाई समान एक मित्र हैं बड़े भाई का हुआ उनसे में हरिश गुपता जी उन्होंने एक एल्बम मनाया चलो श्रड़ी धाम तो उस एल्बम के लिए मुझे बोला कि नितिन आपकी आवाज बॉलिवूट लेबल की है आपको मुंबई से अल्बम करना चाहिए तो फिर मेरे मन में बात आ गई कि मैं जरूर मुंबई से कुछ ट्राइक करूँगा और उसके बाद मैंने साई का सजदा लिखा भी, कंपोज भी किया और गाया भी और यह रिकॉर्ड कि मुझे लगता है कि साई का सजदा जैसा गीत पचास-सौ साल में एक बार बनता है, ऐसा यह भजन है, मेरे दिल के बहुत करीब है तो ये आपके दिल के करीब है, दर्शकों के दिल के करीब है, लाल्टेन के दर्शक भी चाहेंगे कि वो उसका थोड़ा सा मुखा है जी जरूर तो ये तो एक नेक दिल इनसान चाहिए सजदा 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 तुझ में साई मुझ में साई सब में साई है अपने बंदों के दिल में रहते साई है तुझ में साई मुझ में साई सब में साई है अपने बंदों के दिल में रहते साई है साई के दर पे तू जा शिरडी में सर को जुका सजदा तू कर साई का साई देने वाले है कोई नहीं जिसका जहां में उसी के साई है अल्ला साई है मौला साई है खुदा साई है बहुत सांदार साई के सजदा महतारनी की भजन रूमैंटिक यह कारवाण लगाता आपका बढ़ता रहा stage program लगातार दे रहे हैं stage program में कोई एसा tragedy बीता हुआ हो क्योंकि अप जैसे जाते हैं कहीं अलग अलग जगांड है कहीं मतलब ऐसा आपके साथ नहीं हो फिर भी छोड़नी रहें ऐसा कहा हुआ है मतलब उसमें से सबसे कोई एक यूनिक जगा हो वहां का जिगर की जी मेरे साथ ऐसे ग्रिपा रही है कि कभी भी मुझे कभी स्टेज में दर्शकों का प्यार ना मिला हो ऐसा कभी नहीं हुआ तर्शक मुझे हमेशा बहुत प्यार दिये हैं हर जेगा प्यार प्यार दिया है यह बात है कि चुंकि हमारा राज जिय है चथिस गड़ यह अभी बना है ज्यादा दिन नहीं हुआ युवा है भी हमारा राज ये, तो उस वक्त गाउं में उतनी व्योस्था नहीं हुआ करती थी, लेकिन हम फिर भी जाते थे, हमारी इच्छा होती थी कि 36 गाउं के लोग जो हमारा प्रोगाम नहीं देख पाते हैं, हम कश्ट सहले लेकिन उनका प्रोगाम जरूर करें, यह मे है कि कभी ऐसा हुआ हो तो जी ऐसा तो लगभग लगभग मेरे हर प्रोगाम में हुआ है कि प्रोगाम की टाइम खतम हो गई हो और ओडियंस बोल रहे कि वन्स मोर वन्स मोर करके, तो यह एक चीज में मुझे याद आ गए, तो वह मैं आपको बताओं कि एक बार ऐसा हुआ तो उस वक्त हम लोग 2-3 मित्र मिलके हमें गुरूप चलाते थे न्यू जेनरेसर नाइट, तो वहां हमारा दश्यरे का प्रोगाम था, हमारी पूरी टीम वहां पहुच गई और वहां पर हमारा साउंड नहीं पहुचा, पूरी पबलिक खड़ी थी, अब सारे जो और जो सुनेंगे तो आपको हसी आएगा कि हमारे मुजिसियंस को उन लोगों ने बत और आप बंधक बोल सकते हैं, उन्हें रख लिया कि जाईए आपको साउंड लेकर आईए और प्रोगाम करना पड़ेगा, तो हमने उस दिन पोश्पॉंड कर दिया और अगले दिन मैं और मेर मिंदगार था कि एशहरे के दिन साउंड ही न पहुंचे और प्रोगाम ही न हो तो ये बड़ा यादगार परकूम था मेरा. क्यान पूल सकते हैं या शाल dön Medium लेकिन से लाए लिकार को यह भर आपक धिंड़ा बंधक करना ही पड़ेगा. तो फिर हमने गोला भाई आज तो आया नहीं अब क्या करें तब हमने अगली दिन जा करके साउंड ला करके और वहां प्रोग्राम किया तो यह प्यार का बंदन था यह नितिन दुब चलता रहा कारव बढ़ता गया ऐसे लिडीये में हीट हो गया एंधुनध मैं ये पूछाँगा कि YouTube से पैसे आना चालो हुआ के नहीं आपने अंदर की बात पूछली और सभी यह जानना चाहते हैं, बहुत सो पूछते भी हैं कि नितिन्भिया आप YouTube जो कमाते हैं, आप यह कितना कमाता हूं यह तो नहीं बताओंगा लेंगे हो पूछ आजाता है, और इतना आ जाता है कि कलाकार का वीडियो का वे जो निकल जाता है और रही बात मैं जो युटुब से कमारा है, वो लोगों का प्यार है, मैं चाहता हूँ कि हमारे 36 तरफ़ किसी सिंगर का मैं यहां के 36 आटिस्ट का ऐसा यूटूब चैनल हो जिसे हम फक्र से कह सके कि यह हमारी सिंगर इनका यूटूब चैनल है तो अब मैं अपने यूटूब चैनल के माध्यम से हर प्रकार का गीत देने का कोशिश कर रहा हूं आने वाले समय में मैं आपके इस लाल्टेन जो चै बाट करके उन्हें चांस दोगा मैं यूटूब चैनल से याद आ गया लाल्टेन जो है अभी जलना सुरू हुआ है और सबसे बात है कि हमारे हमर पहुना जो कारिक्राम है उसके सबसे पहले गेस्ट जो आप हैं जो हमारे लिए एतिहासिक है तो लाल्टेन आप लाल्टेन हर सोचल प्लेटफरम पे हैं और हमारा एप्लिकेशन है और हम लाल्टेन.com.in सब में हैं तो आप जो हैं आपके फैंस हैं उनसे एक बार अमरोत कर दीजिए कि हमारे लाल्टेन को सबस्क्राइब करें फेस्बूक को फॉलो करें तो एक बार एक बार अपील कर दीजिए जी पर आप जाहां पर आप इसे फेमस करें और हमेश जैसवाल जी बहुत ही युवाव पिढ़ी में एक अच्छे पत्रकार के रूपन उभर रहे हैं तो इनके उज्वल भूशी के लिए मैं चाहूँगा कि आप सभी इने अपना अशिरवात दें कि निवर्डिया ने अपना अशिरवात दे दिया आप भी अपना अशिरवात देलेंगे फिर हमारे जो बातू कि जो इसिलसिला से याद आया हम अगे तो बढ़िवहiliКак Georgia आपक चीज पीछला में थोला जाना चाहूंगा एक उस दरण गास recibir के सेड नहीं था उस दगरण व उसमें साइडे में गाना था हायमोरचाडने। है ना हायमोरचाडने। वह काफी चला भी है। और उसके उसको सुने बढ़ी है साइडे को , जब गए पलटा है उसमें चलू होगा आजर याजँ द्हुखा वाली। मतलब एक ही कैसेड में एक साइड में प्यार मुभबत रुमैंस की बातें दूसरा में उसको लड़की को सुनाना चलू कर दिया आजर आजर धोखा वाली तो यह कॉंसेट कैसे आया और क्या था बताएंगे तो जी बड़ा बहुत अच्छा सवाल आपने पूछ लिया है मुर मुझे लगता है कि जब भी च्छतितगड में टॉप थ्री रोमैंटिक गानों की बात की जाएगी तो हाय मुर्चान्दी मुझे लगता है कि हमारी जनता जनारदन उसे टॉप में रखेगी मुझे ऐसा लगता है इसलिए नहीं कि मैंने गाया है उस वक्त तक ऐसा और यूथ पिडिया बदलती जाएंगे लेकिन ये गाना रहेगा तो ये गाना बन गया इसलिए बन गया क्योंकि उस वक्त हम भी टिनेज थे और हम भी बैचलर थे और हमारे अंदर भी बड़ा मोहबत कूट कूट के भरा हुआ था इसके लिए संगीत के लिए जो आप जा हो था अंदर बहुत और मैं किशोरदा को बहुत कंए कशोरदा आ कि मुझे लगता था कि कुर्ण ओचा था किकी सोग घ्राbnा groß जैसे रॉमार जान रोमेंटिक सॉंग गाते हैं सोनु दिलबर मेरे ऐसा कुछ मैं रिकॉर्ट करूँ तो आप देखेंगे दिलबर ओहनसनी ऐसे जो वर्ड होते हैं उसको हमने हाय मुर्चान्दी में डाला और हाय मुर्चान्दी में एक वर्ड हमने डाला था मन पंचिनी जो कि आज तक कभी उससे पहले किसी गाने में आया नहीं कि जो एक पल में महबबत से दिल को जमा कर सके तो दूसरी पल में जखमी दिल की बात को अपने स्वर से कह सके अपने आवास से तूटे हुए दिल की दास्ता कह सके तो मैं किशोर्दा को बहुत फॉलो करता था तो मैंने आजा रहाजा दोखा वाली बनाए कि मैंने बोला क है और अगर अनसक्सेस हो गया तो आजर धोखा वाली तो यह तो पुरानी बात रही अप नया जमाना गया संगीत का भी दौर बदला नितिम दुबे का भी आवाज बदला तरीका बदला कैसेड से सीडी कैसेड आइडियो कैसेड से है ना तो जो चावकॉन था गोल में आगया पेंड्राइब का जमाना आगया प्लेटफॉर्म में भी सोसल मीडिया आ गया ताबर तूर वायरल होने का तो अभी जो करंट की जो सौंग्स है वो उसमें से सबसे रोमांटिक कौन सा लगा आपको सबसे मजद्दार क्या लगा जी मैं अपने आपको बहुत खुशनसीब मानता हूं कि मैं म्यूजिक के जितने बदलते दौर में मैंने सभी दौर देखा और मैंने ऑडियो के सट के जमाने से करते हुए आज सोसल मीडिया के जमाने में यूटूब पे भी मेरे गाने आ रहे हैं तो इतने वर्जन संगीत का बदलता चला गया फेज आता गया इसमें मैं खुशनसीब हूँ कि हर वर्जन में मैंने गाया है और अभी जो सोसल मीडिया का दौर है तो अभी मुझे मेरा पसंदीदा गाना जो है वो है मेरे दो गाने भी बहुत मुझे अच्छे लगते हैं एक मेरा हायरी मुर्कोचे पान जो अभी कि हर जगा शादियों में पूरे अच्छा चलिए काते रूपनी खारे चंदेनी वैसे जर अच्छा कोचे ही पान को भी तो मैं काम करता हूँ पहले मैं काते रूपनी खारे चंदेनी का दो लाइन सुनाएता हूँ काते रूपनी खारे चंदेनी चेहरा ही रासे ही जिल मिलाव थेरे चंदा से ही जगमगाव थेरे जोन गली निकले रात रानी कितकिके उड़ा से ही मह महाव थेरे मुंगरा से ही मह महाव थे प्रेम नगर के राच कुमारी तोर होट पुजा के थारी तोर खुश्बू मामन गुदगुदाव थेरे गुदगुदाव थे सांदार सांदार भी जानदार भी इसलिए नितिन दुबे को 36 गड़ की आवाज कहा जाता है 36 गड़ के सोनू निगम भी कहा जाता है उनके फैन सुनको अलग-अलग नाम से बोलते हैं इसी बीच में एक दूसरा भी देंगे हायरे मुर को चाहिपान उसको भी थोड़ा सा दोलाइं से ना देंजें हायरे हायरे मुर कले रानार तोर बर मुला मया मया लागे तोर बर मन्चु मुचु मुलागे लागे तोर बर मुला मया मया लागे हायरे हायरे मुर से मिनार तोर बर मन्चु मुचु मुलागे बहुत तारीफ जितने भी की जाया वो कम है ये जो जितने भी क्योंकि यह जो गाना है ना आपका काता है रूप निखारी चेंदेनी एक है गोरी जब लहरे तुर चुनरिया और यह जो कोचाई पान यह मेरी गाड़ी में मैं खुद सुनते सुनते जाता हूं बाकी के बाद छोड़ी दीजिए साही का सजदा सुबह आज ही मैं रायपूर के जीये गाना हमारे राज्या हैं एक सिय गाने वाले एक सिक लिखने वाले शुरु से जण्म लेते रहे हैं पहले करहों, श्री लश्मन स्वर्गी लश्मन अच्थोरिया जी और बहुत सारे पुराने सिंघर जो भी अर पुराने सिनियर जो भी तक गार हैं, सब अच्छे थे और उनसे भी ज्यादा जबी नए पीड़ी के जो सिंगार आ रहे हैं वो हमसे भी ज्यादा त्यार है और उन्हें कुछ सिखाने का जरूरत नहीं है नए पीड़ी के बच्चे सभी कुछ जानते हैं बस उनको मैं यह कहूंगा कि जल्दी बाजिने करें सफलता का कोई सट्रेंटेंडवी के पेवाद करने खेए और ASMA करीज़ें रहां रॉनको आधने तो सब्सक्राइब आर व कुमार भी चोनीर को सब्सक्राइब कर्या है और अच्छा क्या वर जब आप as a human being एक इनसान के तोर पे बहतर बनेंगे तो एक अच्छा कलाकार आप बिल्कुल बन जाएंगे मतलब अपने जो आपके जूनियर कलाकार हैं उनको आप संदेश दिना चाह रहा हैं कि बैठर कीजे और हमेंशा जो बहतर करेंगे कोसिस करेंगे तो जो कोसिस करें वालों कि कभी आहीं होती यह जी का अपने जो जूनियर आर्टिस्ट है जो जूनियर कलाकार है जो नए म्यूजविक कश exterior के लिए हैं जाते जाते लास्ट्सावाब नितिन दूबे और क्या बहृतर देना चाह रहे है फिल्म इंडेश्ट्री। में चपतिशगरी मेंूजिक इंडेश्ट्री। और ने और कौन से आनेवाले हैं जिसको हम सुनना चाहते हैं। यह मेरा आखरी सवाल। जी मैंने तो अभी दो फिल्मों में मैंने अभी संगीत दिया है जो आने वाला है एक है मिश्टर मजनू जो कि सुनाड़ी फिल्म प्रोडक्शन से आएगी और एक है दिल परदेशी होगे रहे जो जी म्यूजिक 36 गड़ से आएगी तो नया तो ऐसा है कि अपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा कलाकार कभी संतुष्ट नहीं होता वो अपने जीवन के आखरी सांस तक कुछ ने कुछ देता रहना चाहता है तो मैं यही चाहता हूँ कि जब तक मैं जीवित रहूं अपने अंतेmarket में सांस तक मैं अपने जनावह करता रहूं और मुझे लगता है कि चाहे वो हाए मुईर्चाइनी हो चाहे आजर धोक़ा वाली हो कोचा ही पान हो चाहे कात्य रूपनी खारचंदय हो अमर कथा हो साई का सजदा हो चाहें मेरे अंगीनत गानें कोई भी हो लेकिन अभी मेरा बेश्ट आना बाकी है अच्छा तो इससे एक चीज और तो फिर एक सवाल और बन जाता है अंतिम सवाल नहीं रहा गया एक और सवाल आ गया नेतिन दुबे सिंगिंग के बाद एक्टिंग में अध करते रहा हूं तो बहुत से लोग कहते हैं कि नितिन जी आपका टाइमिंग बहुत अच्छा है तो अगर मुझे मेरे लायक कोई मेरे परस्णाल्टी को शूट करता हुआ अगर कोई बढ़िया सा कोई रोल मिलेगा कोई बढ़िया फिल्म अगर कोई मुझे लेकर के एक एक फिल्म की स्टोरी स्क्रिप्ट अच्छी होने चाहिए तो मैं जरूर करूंगा तो अप सुन लिये हैं दिलाल्टेंड.com से खास बातचीत में उन्होंने कहा कि वह भी बहुत जल्द कोई अच्छी स्टोरी मिलेगी तो वह एक्टिंग की दुनिया में आएंगे तो नितिन आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हम से चर्चा की हमरे पहुना में आए हमारे खास महमार रहे आपको बहुत बहुत धन्यवाद जय जोहर तो दोस्तों हमारे साथ है नितिन दुबे जो 36 गड़ के आवाज हैं उनसे हमने खास बात चीत की और उनके बारे में आपको परोड के बहुत आपको तोस्तों हमारे में लोगाद टूलतन दूट को अन्यवाद